Hello everyone, welcome to ias point. आज हम यहाँ पे बात करेंगे कि हमारा जो टॉपिक चल रहा था मैंने आधे पे ही ब्रेक कर दिया था। सो, अब हम स्टार्ट करेंगे कि एक नए संविधान की ओर हम लोग दक्षिण अफ्रीका का जो भी कॉन्स्टिट्यूशन था उसके बारे में हम पढ़ चुके थे, ठीक है, कि किस तरीके से उन्होंने संघर्ष किया। देन उसके बाद उन्होंने उनको यदि हम बात करें तो 1994 में क्या मिली थी, आज़ादी मिली थी। और उसके बाद क्या होता है कि फिर वहाँ का कॉन्स्टिट्यूशन ऑब्वियस है कि यदि किसी भी देश को स्वतंत्रता मिलती है और एक सुचारू रूप से चलाना है तो उसके रूल रेगुलेशन बनाना एक बेहतर तरीके से इम्पोर्टेंट होता है, ठीक है। तो ये जो कानून वगैरह थे तो हमारा जब संविधान बन के तैयार होता है उसमें ये सारी बातें कही जाती हैं। सो वहाँ पे भी वही प्रोसेस अपनाया गया और वहाँ पे हमने देखा भी था कि उनका जो कॉन्स्टिट्यूशन था वो काफ़ी बेहतर था, ठीक है। इसमें हमने पढ़ा कि यहाँ पे जो भी बनाए गए, यानी कि दुनिया में जितने भी यदि हम बात करें तो व्यापक अधिकार वहाँ पे दिए गए हैं, उतने किसी अन्य देश के नागरिकों को नहीं दिए गए थे, ठीक है। और साथ ही उन्होंने यह भी फैसला किया कि मुश्किल मामलों के समाधान की कोशिशों में किसी को भी अलग नहीं किया जाएगा और ना ही किसी को बुरा या दुष्ट मानकर बर्ताव किया जाएगा। इस बात पर भी सहमति बनी कि पहले जिसने चाहे जो कुछ किया हो, ठीक है, पहले आपने चाहे जो कुछ भी किया हो, लेकिन अब से हर समस्या के समाधान में सबकी भागीदारी होगी। दक्षिण अफ्रीका संविधान की प्रस्तावना ही इस भावना, यानी कि वहाँ की भी प्रियम प्रियम्बल जो थी तो उसमें क्या बता रहा जा रहा है कि इस भावना को बहुत खूबसूरत ढंग से व्यक्त करती है। और प्रस्तावना जो है वो 54 पेज में लिखी हुई है, सो उसको हम देखेंगे। देन उसके बाद क्या है कि दक्षिण अफ्रीकी संविधान से दुनिया भर के लोकतांत्रिक लोग प्रेरणा लेते हैं, यानी कि जो साउथ अफ्रीकन का कॉन्स्टिट्यूशन है तो इसमें बताया जा रहा है कि दुनिया भर के और भी जो नए संविधान बन रहे हैं या कि हमारे संविधान में संशोधन हो रहा है तो वहाँ से प्रेरणा कहीं ना कहीं लेते हैं, ठीक है। अभी हाल तक जिस देश की दुनिया भर में अलोकतांत्रिक तौर तरीकों के लिए निंदा की जाती थी, आज उसे लोकतंत्र के मॉडल के रूप में देखा जाता है। यह काम दक्षिण अफ्रीकी लोगों द्वारा साथ रहने, साथ काम करने के दृढ़ निश्चय और पुराने कड़वे अनुभवों को आगे के इंद्रधनुषी समाज बनाने में एक सबक के रूप में प्रयोग करने की समझदारी दिखाने के कारण संभव हुआ। एक बार फिर मंडेला के शब्दों में ही ये बातें समझे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा गया है, मंडेला जी का एक स्टेटमेंट फिर आता है कि दक्षिण अफ्रीका का संविधान इतिहास और भविष्य दोनों की बातें करता है, ठीक है। यानी कि यदि हम बात करते हैं तो पहले हिस्ट्री की भी उसके उसके फ्यूचर के दोनों की ही बात करता है।
जो वहाँ का संविधान है। एक तरफ तो यह एक पवित्र समझौता है, ठीक है, यहाँ पे कुछ आपको कटा फटा दिख रहा होगा तो मैं जो बोल रही हूँ वो राइट है, ठीक है। तो क्या है कि एक पवित्र समझौता है कि दक्षिण अफ्रीकी के रूप में हम एक दूसरे से यह वादा करते हैं कि हम अपने रंगभेदी, क्रूर और दमनकारी इतिहास को फिर से दोहराने की अनुमति नहीं देंगे। पर बात इतनी ही नहीं है, यह अपने देश को इसके सभी लोगों द्वारा वास्तविक अर्थों में, यहाँ पे यदि हम बात करें तो साथ करने, सॉरी यहाँ पे यदि कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या लिखा है, ठीक है। तो वास्तविक अर्थों में क्या है कि आ, मतलब कि इसको साझा करने आ, की घोषणा पत्र भी है, ठीक है। तो यहाँ साझा होगा, साझा करने की घोषणा पत्र भी है। श्वेत और अश्वेत, स्त्री और पुरुष, यह देश पूर्ण रूप से हम सभी का है, ठीक है। उन्होंने क्या कहा कि ये जो हमारा देश है, हम अब नहीं चाहेंगे बिल्कुल भी कि जो हमारे साथ हुआ हम उसे फिर दोहराएं, यानी कि रंग भेद का जो हमें सामना करना पड़ा है उससे हम दोबारा दोहराना नहीं चाहते हैं। और जो भी असमानताएं थी, चाहे वो स्त्री पुरुष में हो, चाहे रंग भेद में हो, चाहे कि वो जाति वर्ग में हो, सबको क्या किया जाए, दूर किया जाए और सभी एक जैसे मिलके रहें, ठीक है। सो आई होप कि आपको इतनी बातें वहाँ पे जो बताई गई और उसके कॉन्स्टिट्यूशन की जो खूबसूरती थी तो आपको समझ में आ गई होगी कि जो यहाँ पे हमने पढ़ा ना कि मतलब पुराने कड़वे अनुभव थे उनको हम एक इंद्रधनुषी समाज बनाने में एक सबक के रूप में प्रयोग करें, ठीक है। तो एक्चुअल में होता है ना कि जब हमें कभी असफलताएं मिलती हैं, कभी हमें प्रताड़नाएं मिलती हैं, तो कुछ व्यक्ति होते हैं जो क्या करते हैं कि उनसे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। लेकिन कुछ व्यक्ति होते हैं जो कि क्या करते हैं, उन्हें एक सबक के रूप में अपने लाइफ में लाते हैं कि यदि मेरे से यहाँ पे गलतियाँ हुई हैं, हो सकता है कि मैंने ये ये मिस्टेक की, सो हमारा कुछ ऐसा हाल हुआ है, ठीक है। यदि मैं इन गलतियों को सुधार लेता हूँ या सुधार लेती हूँ तो मेरी लाइफ जो है वो प्रॉपर वे में एक सही तरीके से चलने लगेगी। सपोज जैसे हम UPSC एस्पिरेंट है, यहाँ पे क्या होता है कि यदि हमारा फर्स्ट अटेम्प्ट में नहीं हुआ, ठीक है, क्लियर नहीं हुआ, हमें समझ में आएगा एग्ज़ाम देने के बाद कि ठीक है हमारा ये क्लियर नहीं हुआ, तो वहाँ पे हमको एक सदमा लेके नहीं बैठ जाना कि हमने साल भर मेहनत की और क्लियर क्यों नहीं हुआ, हमने इतनी तपस्या की नहीं हुआ, तो ऑब्वियस है कहीं ना कहीं आप में कमी थी, ठीक है। ऐसा तो है नहीं कि जिसने मेहनत की या कि सिलेबस के बाहर से आता है या बुक के बाहर से आता है, आता तो कहीं ना कहीं घुमा फिरा के वहीं से। बट अब वहाँ पे क्या होता है कि अब इससे सीधे तौर पे हमें डायरेक्ट ये सोचना चाहिए, ये सोचने की बजाय कि नहीं मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, अब मैं क्या करूँगा, घर वाले क्या कहेंगे, परिवार वाले क्या कहेंगे, डजेंट मैटर। सब कहते हैं, दुनिया बोलने के लिए होती है, हम उसका मुंह नहीं बंद करा सकते। हम अच्छा करेंगे वो तब भी बोलती है, बुरा करेंगे वो तब भी बोलती है। सपोज आप यदि अभी UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो, एक अटेम्प्ट में नहीं होता, बोलेंगे कि आ, क्या है, मतलब पैसा बर्बाद कर रहा है, फालतू में वहाँ पड़ा हुआ, कुछ पढ़ाई लिखाई करता नहीं, बस ऐसे ही टाइम पास कर रहा है, ठीक है। लेकिन जैसे ही आपका सिलेक्शन होता, वही व्यक्ति जो आपको ये वर्ड बोल रहा था कि अपने माँ बाप का पैसा बर्बाद कर रहा है, टाइम बर्बाद कर रहा है, काम ना करने के बहाने वहाँ पे बैठा है या बैठी है, कुछ भी जो भी दिल्ली में बैठ के कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन वही व्यक्ति जब आपका सिलेक्शन होता है तो बोलेगा नहीं नहीं मुझे पता था ये बंदा, मतलब ये बच्चा काफ़ी होनहार था, हमें तो पहले से पता था कि आपके बच्चे का या कि आप खुद मिल गए तो आपका तो सिलेक्शन बिल्कुल हंड्रेड परसेंट था कि होना ही था। यानी वही व्यक्ति कहने वाला था और दोनों ने क्या कर दिया, बात को पलट दी, ठीक है। तो यहाँ पे वही है कि जब भी हम कोई आ, हमारे साथ यदि असफलता मिलती है तो इसको हमको स्वीकार करना चाहिए। वो एक स्टेटमेंट आता है कि असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो तुम, गलतियाँ कहाँ रह गई हैं उसे सुधार करो तुम, ठीक है। उसे खोजो और सुधार करो कि हमसे असफलता हुई तो रीजन क्या है, क्योंकि ऐसे तो है नहीं कि हमने अपना हंड्रेड परसेंट दिया और असफल हो गए, क्योंकि सफल होने वाले व्यक्ति भी है ना, तो कहीं ना कहीं रीजन तो होगा, ऑब्वियस है। तो फिर है कहाँ, हमें वो खोजना चाहिए। हमें ये नहीं कि चलो ठीक है नहीं हुआ हमारा, आप क्या करेंगे, आप कहीं दूसरा चांस मारते हैं, नहीं, हमें गलतियाँ पहले खोजनी चाहिए, हमने गलतियाँ की तो की कहाँ है, ठीक है। और वो गलतियाँ हम पकड़ लेंगे और जब भी पकड़ लेते हैं हमारा सिलेक्शन बिल्कुल क्लियरली हो जाता है, क्योंकि हमें एक ही सीट चाहिए, चाहे वो उसमें आठ सौ सीट आए चाहे नौ सौ सीट आए, उससे हमें कोई मतलब नहीं, हमें एक सीट चाहिए, सिर्फ और सिर्फ हमारी एक सीट के लिए लड़ाई है। आठ सौ सीट नौ सौ सीट के लिए लड़ाई हमारी नहीं है। ये दिमाग में हमेशा बैठा के चलिए और बस उसके लिए हमको लड़ना, जी जान लगा के लड़ना है। तो जैसे यहाँ की हमने कॉन्स्टिट्यूशन की बात की कि उन्होंने बेहतर तरीके से किया कि जो जिसने गलतियां दोहराई, जब हम टॉपर्स के इंटरव्यू सुनते हैं तो वहाँ पे देखते हैं कि इन्होंने ये ये गलतियां, चलो ठीक है करने को तो सब लक्ष्मीकांत पढ़ते हैं, सब NCERT पढ़ते हैं, आ, सबका एक ही राग है कि हम ये करते हैं, ठीक है, लेकिन किसने कितनी गलतियाँ की हमें वो देखना चाहिए कि उसने क्या क्या गलतियाँ की, देन उस गलती को हमको नहीं दोहराना है, ठीक है। यानी कि कोई बोल रहा है कि बुक को, एक ही बुक को आप दस बार पढ़ो, बट नहीं, हमारा दिमाग नहीं मानता और सब बताते हैं कि एक ही बुक को दस बार पढ़ो, लेकिन हम नहीं मानते और दस बुक को एक एक बार पढ़ के छोड़ते हैं, फिर वो बोलते हैं होता नहीं है, ठीक है। तो यही है कि बस एक प्रॉपर तरीके से हम सुने, समझें और जानें। तो ये जो कॉन्स्टिट्यूशन था कुछ इसी टाइप्स का था, ठीक है, कि इतने कड़े संघर्षों के बाद हुआ, कुछ बेहतर बनाया जाए। जो हमने पहले जो गलतियां थी, जो हमने सहा, तो हम उसको क्यों फिर से दोहराएं, उससे बाहर निकलना ही हमारे लिए क्या होगा, बहुत बेहतर होगा, ठीक है।
उसके बाद क्या होता है कि द, क्या दक्षिण अफ्रीका के स्वतंत्रता संग्राम से आपको भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आंदोलन की याद आई? इन बिंदुओं के आधार पर दोनों संघर्षों में समानताएं और असमानताएं बताएं, ठीक है। तो यहाँ पे जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो भी हमारा आंदोलन था तो उसके बारे में है कि जो भी अफ्रीका का स्वतंत्रता संग्राम और भारत का जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन था, ठीक है, उनके बारे में कंपेयर करने का है कि विभिन्न समुदायों के बीच संबंध और दूसरा है कि नेतृत्व गांधी और मंडेला, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि विभिन्न समुदायों के बीच में संबंध, यदि हम समानताएं की और असमानताएं की बात करते हैं तो विभिन्न समुदायों के बीच में संबंध, नेतृत्व में भारत में यदि गांधी जी थे वहाँ मंडेला थे। संघर्ष का नेतृत्व करने वाली पार्टी अफ्रीका, अफ्रीकी नेशनल कांग्रेस, भारत में क्या थी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी। संघर्ष का तरीका, उपनिवेशवाद का चरित्र, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे यदि हम आगे बात करते हैं हमें संविधान की ज़रूरत क्यों, अब हम बात करते हैं अपने कॉन्स्टिट्यूशन में आते हैं, ठीक है। और यदि हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें कि हमें या किसी भी एक लोकतांत्रिक कंट्री, कंट्री जो होती है तो उसको आखिर संविधान की ज़रूरत क्यों होती है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि हमें एक संविधान की ज़रूरत क्यों है और संविधान क्या करता है, इस बात को हम दक्षिण अफ्रीका के उदाहरण से समझ सकते हैं। इस नए लोकतंत्र में दमन करने वाले और दमन सहने वाले दोनों ही साथ-साथ समान हैसियत से रहने की योजना बना रहे थे। दोनों के लिए ही एक दूसरे पर भरोसा कर पाना आसान नहीं था, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है कि जो भी दो पार्टियाँ थी दोनों ही अपना अलग-अलग तरीके से कर रहे थे और दोनों के बीच में ही यदि हम बात करें तो वहाँ पे दोनों साथ-साथ समान हैसियत से रहने की योजना बना रहे थे। दोनों के लिए ही एक दूसरे पर भरोसा कर पाना क्या था, आसान नहीं था, ठीक है। और उसके बाद क्या होता है कि उनके अंदर अपने-अपने किस्म के डर थे। वे अपने हितों की रखवाली भी चाहते थे। बहुसंख्यक अश्वेत इस बात पर चौकस थे, ठीक है। देन उसके बाद क्या होता है कि लोकतंत्र में बहुमत के शासन वाले मूल सिद्धांत से कोई समझौता ना हो और उन्हें बहुत सारे सामाजिक और आर्थिक अधिकार चाहिए। अल्पसंख्यक गोरों को अपनी संपत्ति और अपने विशेषाधिकार की चिंता थी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि जो अल्पसंख्यक गोरे थे उनको क्या थी कि अपनी संपत्ति और अपने विशेषाधिकार की चिंता थी। वहीं पे जो उधर के मूल निवासी थे तो उनको भी कहीं ना कहीं जो अपनी एक डर होता है वो उनको सता रहा था कि यदि ऐसा कुछ हुआ तो क्या होगा हमारा कि हम यहाँ नहीं रह पाएंगे या कि हमको कहीं और जाना पड़ेगा इनकी वजह से। दोनों में ही कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत तो डर था, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि अब यहाँ पे आता है कि लंबे समय तक चली बातचीत के बाद दोनों पर समझौता का रास्ता अपनाने को तैयार होते हैं। दोनों ही लोग क्या करते हैं कि समझौता का रास्ता अपनाते हैं, ठीक है। और गोरे लोग बहुमत के शासन का सिद्धांत और एक व्यक्ति एक वोट को मान गए, ठीक है। यानी कि क्या हुआ कि एक व्यक्ति एक वोट, जैसे कि हम वोट का राइट्स देखते हैं तो वहाँ पे भी समझौता होता है और वहाँ पे जो भी उनके मूल सिद्धांत है जो कि उनको चाहिए था वो मान जाते हैं। दोनों ही कहीं ना कहीं समझौता करते हैं। समझौता का मतलब होता है कि कुछ आप समझो हमें, कुछ हम समझें आपको, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि हम बैठ गए हैं और हम बोल रहे हैं कि नहीं नहीं आप बस मेरी बात मानो, मैं आपकी बात नहीं मानूंगी, तो फिर ये समझौता नहीं होता। ये अपनी जो भी राय वगैरह होती थोपना होता है कि हम आप पे थोप रहे हैं वो, ठीक है, अपनी बातों को ज़बरदस्ती आपसे मनवा रहे हैं। और समझौते का मतलब है कि थोड़ा आपका थोड़ा हमारा, ठीक है, यानी फिफ्टी फिफ्टी है, तो ये क्या है, साझा वाला है, समझौता है। और इसी सिद्धांत पे वहाँ पे भी हुआ और एक व्यक्ति एक वोट को मान गए। वे गरीब लोग और मजदूरों के कुछ बुनियादी अधिकारों पर भी सहमत हुए। अश्वेत लोग भी इस बात पर सहमत हुए कि सिर्फ बहुमत के आधार पर सारे फैसले नहीं होंगे। वे इस बात पर सहमत हुए कि बहुमत के जरिए अश्वेत लोग अल्पसंख्यक गोरों की जमीन जायदाद पर कब्जा नहीं करेंगे, ठीक है। यानी कि यहाँ पे क्या हुआ कि बहुमत के आधार पर, अब यहाँ पे ये है कि चलो मेजोरिटी के आधार पर, तो अब जो अल्पसंख्यक गोरे लोग हैं वहाँ पे क्या हुआ कि अश्वेत लोगों ने क्या किया कि अल्पसंख्यक गोरों की ज़मीन जायदाद पर कब्जा नहीं करेंगे। ये बात भी की गई कि चलिए ठीक है, आप काफ़ी ज़्यादा हो, आपकी मेजोरिटी ज़्यादा है, तो अब ऐसा हो कि आप पता चले कि मतलब उन पे ही हावी हो जाएं, तो समझौता हुआ और उसमें मानना पड़ता था, ठीक है। हालांकि मुग़ल काल वाला समझौता नहीं था, जब हम मेडिएवल हिस्ट्री पढ़ते हैं वहाँ पे इतने समझौते ये लोग करते हैं, मुग़ल काल में होता है, ठीक है। और उसके बाद हम मॉडर्न हिस्ट्री में भी आते हैं तो मुग़ल काल के हद समझौते तो हद तक ठीक थे, चलो कहीं ना कहीं कभी कभी वो आते थे, ठीक है। लेकिन जब यदि हम आते हैं अपने आधुनिक काल में और जो अंग्रेज़ों के द्वारा समझौते किए जाते हैं, गजब के होते हैं। आप पढ़ोगे प्लासी के युद्ध वगैरह, वहाँ पे आपको समझ में आएगा कि इनका जो समझौता होता था, तो यहाँ पे जैसे अभी हम चाइना पे अमेरिका पे बिल्कुल भरोसा नहीं कर सकते, वैसे ये भी थे कि अभी आपके सामने कुछ कह रहे हैं हाँ हाँ बहुत अच्छा है, हम यहाँ से नहीं आएंगे, और आपके पीठ पीछे वो वहीं से जाएंगे, थोड़ा उससे आगे भी बढ़ जाते थे, ठीक है। तो इंडिया वाले क्या थे कि मान जाते थे कि चलिए मतलब हम अपने बात पे अडिग रहेंगे, लेकिन वो तो खैर मतलब महान से महान वाले जो भी थे, ठीक है, आप आगे समझ लीजिए क्या थे, तो उनका वो चलता था कि हाँ चलो ठीक है, मतलब ये हमने ट्रीटी की और उसके बाद हमारा जो मन करेगा हम वो करेंगे।
तो वो बिल्कुल भी ये सब नहीं मानते थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे समझौता हुआ और माना भी गया और यह समझौता आसान नहीं था, बट क्या हुआ कि इस समझौते को लागू करना और भी कठिन था। इसे लागू करने के लिए पहली ज़रूरत थी कि वे एक दूसरे पर भरोसा करें, ठीक है। इससे ये जो समझौता था, अब इसे लागू करने के लिए कि भैया हम जो भी अल्पसंख्यक अंग्रेज यहाँ पे रह रहे हैं तो हम उनको कोई भी प्रॉब्लम्स क्रिएट नहीं करेंगे, हमारे द्वारा नहीं होगी। तो वहाँ पे क्या हुआ, ये हालाँकि काफ़ी कठिन था क्योंकि आक्रोश तो भरा हुआ था, ऑब्वियस है कि हमको कोई मारेगा तो हम कितने भी अच्छे बने। तो अब तो ऐसा होता नहीं है कि चलिए महात्मा जी वाला कि आप एक गाल पे मार रहे हो तो हम दूसरा गाल भी बढ़ा देंगे। तो हो सकता है कि बहुत से उस विचारधारा के हों कि एक गाल पे यदि आप चाटा मार रहे हो तो हम दूसरा भी दे देंगे कि ये भी सोना क्यों रह जाए। बट कुछ होंगे, कुछ तो नहीं होंगे कि तुमने हमें एक मारा तो हम तो दस तो तुम्हें मारेंगे ही, और दस नहीं मार पाए तो चलो दो ही तो दो तो मारेंगे ही, ठीक है। तो कुछ ऐसे भी होते थे, इसलिए ये समझौता कहीं ना कहीं थोड़ा आसान नहीं था। लेकिन हाँ ये था कि यदि आप ट्रस्ट बना के रखो, एक भरोसा कि आप जो बात कह रहे हो हम मानेंगे, हम जो बात कह रहे हो आप मानोगे, ठीक है। तो भरोसा करें, और अगर वे एक दूसरे पर भरोसा कर भी लें तो क्या गारंटी है कि भविष्य में कोई इसे तोड़ नहीं जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, चलिए ठीक है कि ट्रस्ट की बात हुई कि आप ट्रस्ट कर लो, लेकिन यहाँ पे फिर एक सवाल उठ गया कि क्या गारंटी है, ठीक है। अभी की सरकार जो है तो वो बिल्कुल तत्कालीन समय की है, अवगत है इससे, तो उसको ठीक है कि मतलब क्या किया जाएगा कि वो जानती समझती है, लेकिन कोई दूसरी सरकार आती है और वो क्या करती है, मतलब इस भरोसे को तोड़ दी जाती है, तो इसकी क्या गारंटी है कि ये रहेगा, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में फिर हम क्या करेंगे, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि भरोसा बनाने और बरकरार रखने की का एक ही तरीका है कि जो बातें तय हुई हैं उन्हें लिखित पढ़त में ले लिया जाए, जिससे सभी लोगों पर उन्हें मानने की बाध्यता रहे, ठीक है। और उसके बाद क्या हो कि भविष्य में शासकों का चुनाव कैसे होगा, इसके बारे में नियम तय होकर लिखित रूप में आ जाते हैं। अब यहाँ पे क्या हुआ कि जब ये क्वेश्चन खड़ा होता है कि ट्रस्ट की बात जहाँ पे आती है, तो अब इसमें ये है कि हमने मुंह से बोला, सुनने वाले सिर्फ जो तत्कालीन समय के होंगे उस टाइम के, उन्होंने सुना। किसी को पूर्वज बताए तो ठीक है, नहीं बताए तो ठीक है, कहीं लिखा हुआ नहीं है। जैसे अभी हम लोग हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, पॉलिटी पढ़ रहे हैं, जियोग्राफी पढ़ रहे हैं, सारी चीज़ें हमको लिखी हुई मिल रही हैं। सारी चीज़ें हम जब लिखी हैं, पढ़ रहे हैं उनको, तब पता चल रहा है। अशोक का अभिलेख हम पढ़ते हैं तो क्योंकि वो लिखा गया है, ठीक है, और जब लिखा गया है तो हम पढ़ पा रहे हैं। लेकिन वहीं पे यदि हड़प्पा की बात करते हैं तो वहाँ पे चित्रकारी के द्वारा आ, कुछ ऐसा सांकेतिक रूप से लिखा गया जो कि हमें समझ में नहीं आता और आज तक हड़प्पा की जो लिपि है वो पढ़ी नहीं गई है, ठीक है। तो क्या होता है कि मतलब जब भी चीज़ें यदि हम कहीं पे भी लिख देते हैं, वो चीज़ें क्या होती है एक प्रॉपर तरीके से, हाँ कि ये है बिल्कुल विथ प्रूफ कि हम इसे साबित कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास वो उस ज़माने का उस व्यक्ति के द्वारा बोला गया ये वर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, हम प्रूफ के साथ कह सकते हैं। लेकिन जब हमारे पास ऐसा कोई दस्तावेज होगा नहीं तो फिर कोई प्रूफ रहती नहीं है। इसीलिए क्या किया गया कि भरोसा बनाने के लिए कि कैसे बनेगा उसके लिए ये रूल निकाला गया कि हम लिखेंगे, ठीक है। <clears throat> और क्या हुआ कि जो भी वहाँ की सरकार होगी उनको भी हम चुनकर बनाएंगे। और उसके बाद यदि हम बात करते हैं तो चुनी हुई सरकार क्या क्या कर सकती है और क्या नहीं कर सकती है, यह भी लिखित रूप में मौजूद होता है। इन्हीं लिखित नियमों में नागरिकों के अधिकार भी होते हैं, पर ये नियम तब भी काम करेंगे जब जीत कर आने वाले लोग इन्हें आसानी से और मनमाने ढंग से नहीं बदले। दक्षिण अफ्रीकी लोगों ने इन्हीं चीज़ों का इंतजाम किया। वे कुछ बुनियादी नियमों पर सहमत हुए। वे इस बात पर भी सहमत हुए कि नियम सबसे ऊपर होंगे और कोई भी सरकार, यानी कि इस बात पर भी वो लोग सभी सहमत हुए कि जो नियम होंगे वो सबसे ऊपर होंगे और कोई भी सरकार, यानी कि चाहे जब भी सरकार बने, किसी भी सरकार को इसकी उपेक्षा करने का हक नहीं होगा। ठीक है कि कोई भी गवर्नमेंट आती है, किसी की भी सरकार आती है, वहाँ पे क्या होगा कि वो इसका बहिष्कार नहीं कर सकती है, नया कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना सकती है, ये हक नहीं है इन्हें। उसके बाद क्या होता है, इन्हीं बुनियादी नियमों के लिखित रूप को संविधान कहते हैं। संविधान रचना सिर्फ दक्षिण अफ्रीका की ही खासियत नहीं है, हर देश में अलग-अलग समूहों के लोग रहते हैं। संभव है कि उनके रिश्ते दक्षिण अफ्रीका के गोरे और कालों जितने कटुतापूर्ण नहीं हो, पर दुनिया भर में लोगों के बीच विचारों और हितों में फ़र्क रहता है। लोकतांत्रिक शासन प्रणाली हो या ना हो, ठीक है, पर क्या होता है कि दुनिया के सभी देशों को ऐसे बुनियादी नियमों की ज़रूरत होती है। यह बात सिर्फ सरकार पर ही लागू नहीं होती, हर संगठन के कायदे कानून होते हैं, संविधान होता है। इस तरह आपके इलाके का कोई क्लब हो या सरकारी संगठन या फिर राजनीतिक दल, सभी को एक संविधान की ज़रूरत होती है। ठीक है, तो हमने क्या समझा कि जो भी लोकतांत्रिक कंट्रियां होती हैं, तो लोकतंत्र का मतलब सिर्फ हमारे एक राजनीति से नहीं है, हमारे जितना भी हमारे देश में होता है, जो भी घर में होता है, परिवार में होता है, स्कूल में होता है, वहाँ पे भी लोकतंत्र हम कह सकते हैं कि है या नहीं है। उसके बाद यदि हम संविधान की बात करें, हर एक स्कूल का रूल रेगुलेशन बनता है, उसका भी एक संविधान होता है। हर एक आ, मतलब सरकार का रूल रेगुलेशन बनाया जाता है। हर एक राजनीतिक पार्टी का होता है, हर एक दल का होता है, संगठन का होता है, हर एक का होता है, पूरा जो भी नियम कानून होता है। हाँ ठीक है कि घर का जो भी नियम कानून है वो लिखित रूप में नहीं होता है। हो सकता है कि स्कूल का नियम कानून थोड़ा बहुत लिखा गया हो, नोटिस वगैरह में ज़्यादा ना लिखा हुआ हो, तो होता सब जगह का, ठीक है। और यहाँ पे भी वही था, संविधान लिखित नियमों की ऐसी किताब है जिसे किसी देश में रहने वाले सभी लोग सामूहिक रूप से मानते हैं। संविधान सर्वोच्च कानून है जिससे किसी क्षेत्र में रहने वाले लोगों, जिन्हें नागरिक कहा जाता है, के बीच के आपसी संबंध तय होने के साथ-साथ लोगों और सरकार के बीच के संबंध भी तय होते हैं। संविधान अनेक काम करता है जिनमें से ये प्रमुख हैं। पहला, यानी कि संविधान क्या क्या काम करता है और उनमें से क्या क्या इंपॉर्टेंट है। सो फर्स्ट है कि यह साथ रह रहे विभिन्न तरह के लोगों के बीच जरूरी भरोसा और सहयोग विकसित करता है। दूसरा क्या है कि यह स्पष्ट करता है कि सरकार का गठन कैसे होगा और किसे फैसले लेने का अधिकार होगा। तीसरा बात करें हम तो यह सरकार के अधिकारों की सीमा और उसके बाद क्या है कि तय करता है और हमें बताता है कि नागरिकों को क्या अधिकार है, ठीक है। यानी कि सरकार की सीमा कहाँ तक है और नागरिकों की यहाँ पे क्या अधिकार है उसके बारे में बताएगा। और ये चौथा एवं लास्ट है कि यह अच्छे समाज के गठन के लिए लोगों की आकांक्षाओं को व्यक्त करता है, ठीक है। और फिर क्या है कि जिन देशों में संविधान है वे सभी लोकतांत्रिक शासन वाले हो यह जरूरी नहीं है। यानी कि जिन देशों में भी संविधान है तो ज़रूरी नहीं कि सभी लोकतांत्रिक अलोकतांत्रिक देश में भी हो सकता है, तो वहाँ भी ऐसा नहीं है कि नहीं हो सकता, ठीक है। लेकिन जिन देशों में लोकतांत्रिक शासन है वहाँ संविधान का होना बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बिल्कुल कंपलसरी है कि वहाँ संविधान होगा ही होगा, ठीक है, जहाँ लोकतांत्रिक शासन होगा। ब्रिटेन के खिलाफ आज़ादी की लड़ाई के बाद अमेरिकी लोगों ने अपने लिए संविधान का निर्माण किया। फ्रांसीसी क्रांति के बाद फ्रांसीसी लोगों ने एक लोकतांत्रिक संविधान को मान्यता दी। इसके बाद से यह चलन हो गया कि हर लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में एक लिखित संविधान हो, ठीक है। यानी कि क्या चलन चल गया है कि हर एक लोकतांत्रिक कंट्री में एक लिखित संविधान होना चाहिए। बट ब्रिटेन का भी संविधान जो है वो प्रॉपरली लिखा हुआ संविधान है। कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस देश का संविधान है जो कि लिखा हुआ नहीं है, तो ऐसा देश जो है वो कौन सा है, ब्रिटेन है, ठीक है। लेकिन और भी जो लोकतांत्रिक कंट्रियां हैं वहाँ पे पूरा बेहतर तरीके से उनका संविधान लिखा गया है। अब हम यहाँ पे बात करेंगे भारतीय संविधान का निर्माण। अब इसके बारे में हम लोग बहुत ही बेहतर तरीके से समझने वाले हैं। हालांकि सारी चीज़ों को हम लोग अच्छे तरीके से समझ रहे हैं, बट अब यहाँ से कुछ और भी ट्विस्ट आने वाला है, ठीक है, क्योंकि अपने देश का है, अपना है, अपना है तो प्यारा है, ठीक है। हालांकि ये सब प्यारे हैं, बट अब वहाँ से हमने इतना सारी जो भी बातें थी जानकारी ली, तो ये आई होप कि इजीली हमको अब समझ में आएगा, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।